नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सोचित्रा शर्मा और आप देख रहे हैं दैनिक भरोसा आज हमारे प्रोग्राम खास मुलाकात में आज हमारे साथ आम आदमी पात्ती डॉक्टर रिंगी प्रदेश यद्यक्ष डॉक्टर सारीका वर्बा हमारे स्टूडियो में मुझूद है तो सबसे पहले तो सारीकाची आपका बहुत पास स्वागत है हमारे स्टूडियो में तो मैम सबसे पहले हम आपसे जाना चाहेंगे कि आपके राजनितिक सफर की शुरूआ कब और कहां से हो यह आपका फैमिली बैक्ग्राउंड ऐसा था कि आपको पॉलिटिक्स में इंट कोटे बच्चे थे और प्रैक्टिस जब शुरू करी तो फिर दो तीन साल में थोड़ी स्टेबिलिटी आ गई फिर लगा कि शहर के लिए और देश के लिए कुछ करना चाहिए और उस टाइम में आमाद्वी पार्टी उभर के आ रही थी दोहजार तेरह में योगिंदर य किया और दोहजार तेरह से अब दस साल हो गए मैं लगातार काम कर रही हूं गुड़गाओं में और मैं उमीद कर रही हूं कि आगे चलके भी देश की और शेहर की सिवा कर से तो मैं जैसे कि आप पेशे से दॉक्टर भी है साथ में आप पॉलिडिक्स भी तो आप दूनों बढ़ाइब कर दो लिए तो इतने बुरा हाल में आते हैं और फिर एक साल बार जब थेरपी लेके वो बोलते हैं कि हम तो बिल्कुल ठीक हो गए तो जो सेंस ऑफ साटिस्फेक्शन होती है जो डॉक्टर आप इसलिए बने कि आप लोगों का को हील कर सके उनको उनकी लाइफ इंप्रूव कर सके तो मुझे बहुत साटिस्फेक्शन मिलती है और वो स्केलिबिल्टी मैंने यह समझी है कि अगर आप देश में भी कुछ अ सकती है मैंने अर्विन के जिवाल और दिली सरकार का काम देखा है और 2013 से जुड़ी हों तो एक एलेक्शन दूसरा एलेक्शन तीसरा एलेक्शन मैंने पूरा ग्राफ देखा है और जिस तरह लोग पहले हसते थे कि गवर्मेंट स्कूल की बात करें तो कभी ठीक नहीं हो सक है और मुझे जिस तरह डेली में स्कीम थी वह जो महला क्लिनिक बने है डेफिनितली उससे बहुत फरक पड़ा है लेकिन जो मुझे बहुत इंपक्ट करी है वह जो लाइफ बचाने वाली स्कीम इन्होंने फरिष्टे योज ना लाए है कि अगर हमारी फैमली में मेरे खु अगर प्रिष्टे योजना जो है कि अगर किसी को भी आप देखते है कोई किसी का एक्सिदेंट हुए आप उनको फैटल ले जाए जाए ख्लोजस्ट प्राइवेट वह जाए दिली सरकार उनका पूरा खर्चा देती है उनका पूरे ट्रीटमेंट इलाज कराती है और आप जो उनको ले के आएं आपको पिनलाइज नहीं किया जाएगा आपको इनफेक्ट फरिष्टे का सर्टिफिकेट देखे आपको कुछ पैसे समान राशी भी दी जाए तो यह मुझे लगता है बहुत अच्छी स्कीम है जरूरी नहीं है कि हमारी आमाद भी पार्टी आए तो अच्छी गवर्नेंस जो है बहुत सारे लोगों की जिंदगी को सुधार सकती है तो मैं पूरा टाइम देती हूं मेरे बच्चे जब सुवए उचने से लेके रात को सोते हैं जब स्कूल से आता है अगले साल बीटी को चले जाएगी और बच्चों को मैंने बहुत समय दिया है उनको पढ़ाई हमेशा अपने आपकराई कभी उनकी टूशन नहीं को पढ़ाई है कराई खुद से उनको पढ़ाया तो मुझे बहुत तसली है कि अगले करते हैं तो क्या आप भी तैयारियां कर रही है जी बिल्कुल कर रही हूं निगम चुनाव कि यहां पर जो गोश्टा को पता है कि एक साल थी इन्होंने सगित कर रखे एलेक्शन तो पिछले सेप्टेंबर में होने चाहिए थे अब एक साल बीच चुका है फरीदाबाद में दो साल बीच चुके हैं और माने सर में निग रिवर्ट कर सकता है कि वह रहे ही ना निगम तो गुड़गाओं में जिस तरह यह चुनाव से भाग रहे हैं भारती जनता पाती उनको पता है जमीन पे उन्होंने कुछ काम नहीं किया है जनता परिशान है पूरे गुड़गाओं शहर की बात करे हम तो डोर टोर जा रहे हैं परिवार जोड़ो अब्यान में मैंने नौ वार्ड में काम किया है और अलग-अलग कॉलोनीज में हम जाके लोगों से बात करते हैं हर इंसान वेट कर रहा है कि हां बदलाव आए और यहां पे जमीन पे हमारे कोई काम करें गुड़गाओं की बात करें तो यहां कच्र कोड़ो करोड़ो रुपे दे रहा है पूरे प्रदेश को चला रहा है और यहां का प्रवंदन इन से नहीं संबलता मुझे लगता है अगर आप से काम नहीं होता तो प्लीज कुर्सी छोड़ दो बाकी किसी और को मौका दो जो काम करने में इंट्रेस्टेड है क्योंकि ना अगले साल एलेक्शन आई रहे हैं स्टेट के तो में उस पर काम करें शालिये ठीक है मैं आगे हम आप से जाना चाहेंगे कि जैसे राखुल गांदी जी ने बारा जोड़ो यात्रा शुरू करी फिर अभे चोटाला ने परिवर्तन यात्रा शुरू करी उसके बाद कॉंग बहुत जादा अंतर है क्या होता है मैंने राहुल गांदी की जो भारत जोड़ो यात्रा I respect the sentiment बहुत अच्छी चीज है जोड़ना चाहिए और इससे कॉंग्रस को एक नहीं उर्जा मिली है और राहुल गांदी को भी बहुत पॉजिटिविटी मिली है मीडिया में और पब इससे लोग जुड़ते हैं लिटरली लाइक शोबाजी तो होती है एक हवा बनती है पोस्टर लगते बैनर लगते लेकिन कितने लोग उनके इनर सक्कल में आते हैं दस पंदरा बीस मैक्सिमम हम लोग परिवार जोड़ो अभियान कर रहे हैं एक एक गाउं में जा रहे है एक एक घर में जा रहे हैं लोगों के साथ बैठ रहे हैं बात कर रहे हैं उनकी बात सुन रहे हैं उनसे प्रॉब्लम समझ रहे हैं और फिर उससे जो निकल के आता है और 21 लोगों की कमिटी हर गाउं में बना रहे हर वार्ड में बना रहे हैं तो जो हमारे निकल के आ रहे ह उसका कोई comparison ही नहीं है एक होता है कि आपने या तरह निकाली उड़के चले गए आपने हवा दिखा दी और दूसरा होता है कि आप एक एक घर से में जाके बात करो अब मैं परसूं की बात बताओं हम वाड 28 में जो जार सा गाओं है वहां गए और कई लोगों से बात करें वी पानी नहीं आ रहा है पीने का आप हैरान होगे कि पूरे जार्सा में पानी आ रहा है एक महले में पानी नहीं आ रहा है क्या कोई और वज़े है तो इसका मैंने मुद्धा उठाया मैंने मीडिया के माधियम से ट्विटर के माधियम से मैं निगम कमिशनर के पास भी मैसेज पहुंचा दिया कि भई आप पूरे गाव में पानी आ रहा है एक गाव में एक हिस्से में आ रहा है तो कौन जिम्हेदार है इसका ना आपका वाँ पर काउंसलर है कि लोग कहां जाए और इतने परेशान है महिला है बोली कि दो दो बालती हम नेबर से जाटों के घर से लेकर मिलेनियम सिटी फलाना सिटी दिमकाना सिटी आप लोगों पानी तक नहीं दे पा रहे हो तो यह सरकार की जो है बहुत जादा फेलियर है और आम आदमी पार्टी ने पिछले डेड़ महीने पहले हमने बिजली अंदोलन किया था हमने एक-एक महले में जाके लोगों से बात रहा है अगर उसको हम लोग 1,500 का सबसीटी देते तो कोई नुकसान नहीं है यहां पर क्या है कि आप करोड़ों से करोड़ पती जो है उनको तो आप सबसीटी दे देते उनको आप टैक्स रिबेट दे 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 उनको आप एक लोन माफ कर देते हो एक आम इंसान जो 20 दा रुपे महीना कमा रहा है उसको अगर आप 1500-2000 की सबसीटी दे रहें तो यूसी देबल स्टैंडर्स देट मोधी कोवर्मेंट अस ब्रॉट अपने दोस्तों को नोने पहले गुजरात के सबसे अमीर बनाया फिर इंडिया के सबसे अमीर बनाया फिर एश्या के सबसे अमीर इंडिया इंडिया आप तरह पहले लोगों को राशन कर नहीं कर आप परिवार पहचान पत्र के नाम पे आपने राशन काट के बुरा हल किया गुडगाओं के हर महले के सब्सक्राइब आपको क्या लगता है कि आपकी परिवार यूजना जो आपने लगाई है स्टार्ट करी है तो वो कितनी सफल हो पा रही है कि लोग उसको मतलब अपना रहे हैं आपके साथ जुड़ रही है उसकी वज़ा से सब्सक्राइब करें लिए लुग जोड़े और इसके बाद अगे चल के आप देखेंगे कि लाखों की संख्या में और हमारा एंड रिजल्ट यह है कि हम हर वाड और हर गाउं में 21 लोगों की टीम बना रहे हैं और इसके बाद आगे चल के आप देखेंगे कि लाखों की संख्या में हमारे शपद ग्रहन होगी अर्विन के जिवल खूद आएंगे शपद देने के लिए और आम आद भी पारिवारा बढ़ता चला जाएगा चले आगे जानते आपसे जैसे इंडिया गट बंदन में आप पार्टी भी शामिल है तो क्या हर्याना में लोग सभा चुनाओं की जो सीटों की मांग करेगी तो ऐसी जट जाए कि लोग सभा सीटे जो है गुरुग्राम में आदमी पार्टी लेना चाहती है इसके बारे में आप क्या लिए इंडिया गट बंदन क्यूं बना है इस वेरी इंपॉर्टेंट क्यूं हम इ याद होगा जब नए पार्लेमेंट में गए जो कॉंसिट्यूशन की कॉपी मोदी जी ने सब पार्लेमेंट सांसदों को दी उसमें दो वर्ट हटा दिये गए तो मतलब आप सम्विधान को भी बदल रहे हैं और यह इनकी मानसिक्ता यह है कि देश को और जो इतने सालों से स्यवुशन को सब्सक्राइब करना चाहते है इसको छटम करना चाहते हैं वाँ और हर्याना में 10 हैं उस में से हम में जो भी हमारा शेर मिलेगा वो तो सीट नेगोरिसेशन हमारे लेवल पे तो होने नीष ना मेर से पूचके करेंगे कि तुमको कॉनसी सील चाहीए यह तो उपर लेवल पर बात होगी संजे भहिया से जब बात हुई थी मेरी तो उन्होंने का था कि 30 दिन में यह हो जाएगा उसके बाद उन्होंने संजे जी को एरेस्ट कर लिया तो आप चीजे थोड़ी सी और डीले होंगी लेकिन आप देखिए का दोजार चौबिस में भ है कि आप पार्टी पे दिल्ली में आरोप पे आरोप लग रही है ठीक है इसके बारे में आप क्या कहेंगी आपको ऐसा नहीं लगता कि इसका असर हरियाना पे भी पड़ेगा आपको देखिए चिंगारी अगर होती तो धूआ होता है कि दूए तभी निकलता है जब आग लगता है लेकिन आपको यह समझना पड़ेगा कि धूए की सरकार चल रही है ब्रहम की सरकार चल रही है आरोप पे आरोप लगाए तो जहा रहे हैं 41 हमारे MLS पे इन्होंने फेक केसिस किये और जब वो कोट पे पहुंचे तो सारे के सारे इच और एवरी वन आफ देम को उ उनको जेल में डालना जरूर है लेकिन आज तक सतिंदर जैन को में एक सवा साल हो गया मनीश सी सोडिया पे आठ मेने हो गये संजे भाया को दो हफते हो गये आपने कुछ प्रोसेस ना दिखाया है और जब को पूछते हैं कि भाई वेर इस द प्रूफ दिर एप्सलूटली लेती है और फिर जब छूटते हैं तो जाके वह कोट में बोलते हैं कि यह मुझे जबर्दन मार पीट के मेरे से यह बयान दिया गया आज संजे भया पर जो इन्होंने किया है क्या है टोटली फेक है जबकि ही इस नॉट मिनिस्टर ही जब मेंबर ऑफ पार्लिमेंट ऑफ उनका एक्साइज पॉलिसी कोई लेना देना नहीं लेकिन आपने उन पर आरोप लगा दिया और आज भी आप कोर्ट में कुछ प्रूव नहीं कर पाए मनीश सिसोडिया आठ महीने हो गए हर बार उनकी बेल हीरिंग आती तो बोलते हमारे पास कुछ नए सबूत आया आज सबूत निकाल के दिखा हुआ इट इस नॉट इनफ कि आरोप पर लगाना काफी नहीं है आरोप काल्स तक प्रूव तो कर नहीं पाए आपने सारे हमारे मलेस को आपने प्रताड़ित करके देख लिया मनीश सिसोडिया को यह भी ओफर दिया गया था कि भाही तुम भारतिय पार्टी का चेहरा जनता को दिख रहा है यह जूट बोलके आपने आपको गुम्रा कर सकते हैं लेकिन जनता जो है बहुत ही ज्यादा सयानी है और पारि को कि रिखा रहा है उनको दिख रहा है उनका गुसा उबल के आ रहा है और जिस तरह एमर्जेंशी के टाइम में आज at least एमर्जेंशी में कॉंगरस में यह हमत थी कहा था खिया अब यह अनुटिलेड एमर्जेंसी बोलते नहीं आग्षित आपिकालीन से ती बना हिम्मत है तो आप उनको कन्विक करके दिखाएं एडी ने तीन हजार रेट्स कियां तीन हजार उनका कन्विक्शन रेट इस लेस्टन पॉइंट फाइफ परसेंट डैट मेंज 29002,999 rates were fake and they were not warranted so that means ED and CBI are being used by the government to just pressurize the opposition और सभी लोग जो ऑपोजिशन में हैं लिबरल है मूँ खोलते हैं आवाज उठाते हैं जर्नलिस्ट हैं उनको धमका के डरा के चुप कराने का प्रयास किया जा रहा है लेकिन मैं आप प्रधान मंत्री को और भरते जंता पार्टी को बता दूँ, 2024 के चुनाव आ रहे हैं जनता बहुत से आनी है आप कुछ काम कर लो वरना आपके नंबर आने वाले हैं चलिए सारीका जी आपका बहुत बहुत शुक्रिये आपने बहुत अच्छी जानकारिया दी बहुत अच्छा बताया आपने सब और इसी के साथ ही आज क हमारे खास मुलाकात खास प्रोग्राम यहीं पर समाप्त होता है और आगे भी आपसे इसी तरह के जो राजनीती शक्सियत है उनको मिलवाते रहेंगे रूबरू करवाते रहेंगे तब तक के लिए नमस्कार